Hello everyone guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. और दोस्तों all about omets series में हमने एनमैट देख लिया, स्नैप देख लिया, जैट देख लिया और आज जो हम कवर करने वाले हैं वो है IIFT। गाइस ये सारी वो एग्जाम है जो आपने देना चाहिए, वर्थ है देना, ठीक है। हाँ, उनके क्या क्या बेनिफिट है, कहाँ पे फीस ज़्यादा है, कहाँ पर क्या एवरेज पैकेज में कहाँ आपको बेनिफिट ज़्यादा है, ये सब बातें मैंने पहले तो कर ली है एनमैट के लिए, स्नैप के लिए, हमने जैट के लिए भी कर ली है। तो आप अपना डिसीजन ले सकते हो। Level of difficulty, exam pattern सब हमने देखा है, तो आप अपना डिसीजन ले सकते हो। लेकिन आज जिस एग्जाम की हम बात करेंगे गाइज वो है IIFT, Indian Institute of Foreign Trade. अगर आपको इंटरनेशनल बिजनेस में अपना करियर परस्यू करना है गाइज, मैनेजमेंट डिग्री हासिल करनी है, तो ये बेहतरीन कॉलेज है, इसको अपना ड्रीम कॉलेज बना लो, जो कि दिल्ली में और भी उसके सेंटर्स है। तो हम आज सारी बातें करेंगे गाइज, तो फोकस करो क्या क्या आज हम देखने वाले। तो वही अगेन IIFT कहाँ है, कैसे है, क्या होता है, एलिजिबिलिटी, then हम उसका एग्जाम पैटर्न, सिलेक्शन क्राइटेरिया सब देखेंगे और साथ ही में IIFT क्रैक करने के लिए कट ऑफ क्या है, approximately fees and placement packages. तो यस दोस्तों, what is IIFT? तो जैसे हमने कहा Indian Institute of Foreign Trade, जो कि गाइस बेहतरीन इंस्टीट्यूट है, नाम में ही सब लिखा है फॉरेन ट्रेड, यानी इंटरनेशनल बिजनेस के लिए बेस्ट है। बाकी कुछ कोर्सेस और भी है वहाँ पे, जैसे कि बिजनेस एनालिटिक्स नया नया स्टार्ट हुआ है, लेकिन गाइस बेहतरीन कॉलेज है फॉर इंटरनेशनल बिजनेस। तो आपको अगर ये सारी चीज़ों में इंटरेस्ट है, import, export, foreign trade, international business, तो ये आपके लिए बेस्ट बेस्ट कॉलेज है। तो ये 1963 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ही शुरू की हुई कॉलेज है, जो जिसको ऑटोनॉमस का एक दर्जा मिला हुआ है। सो ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है। तीन कैंपस से शुरुआत तो उन्होंने दिल्ली कैंपस से की थी, लेकिन अब एक्सपांड हुआ है, एक कैंपस कोलकाता में भी है, एक काकीनाडा में भी है, जो कि आंध्र प्रदेश में आता है। Now registration start tentatively in the month of September, कभी-कभी अक्टूबर तक भी फॉर्म गए हैं उसके, है ना, लेकिन टेंटेटिवली सितंबर से उसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता है और एग्जाम जनरली दिसंबर में होती है, मतलब मेजॉरिटी टाइम्स आप देखो तो दिसंबर में ही हुई है, एक आध कुछ एक दो साल जनवरी में गई होगी, वो भी पेंडेमिक वगैरह सिचुएशन में। तो यस गाइस, दिसंबर में इसकी एग्जाम होती है, सितंबर में इसके फॉर्म्स आउट हो जाते हैं टेंटेटिवली। तो आपको बिल्कुल देखो, आपने जैसे एग्जाम दे दी कैट की नवंबर में, उसके बाद दिसंबर में आपके लिए स्नैप भी रेडी है, दिसंबर में आपके लिए IIFT भी रेडी है, जनवरी में तुरंत जैट रेडी है, एनमैट तो आपने देखा है कि आप एक अटेम्प्ट और दो रिटेक दे सकते हो, फर्स्ट अटेम्प्ट तो आप उसको अक्टूबर से दे सकते हो। मतलब गाइज अब अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, क्योंकि अब मौसम बिगड़ने वाला है, अब चल रहा है अपना मई मंथ ऑलमोस्ट खत्म हो गया, अब जून स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो अब काफ़ी कम टाइम, अगर आप सिर्फ कैट पे फोकस कर रहे हो तो भी नवंबर अब आ जाएगा। अगर आप इन omets पे भी फोकस कर रहे हो तो लगातार, ऐसा नहीं कि बस कैट हो गया चले गोवा पार्टी करने, नहीं, है ना। omet भी पूरे शिद्दत से देना है, एकदम बेह-, बेहतरीन प्रिपरेशन के साथ, क्योंकि आप देख रहे हो सिलेबस मोटा मोटी लगभग सब में सेम है, तो सिलेबस वाइज फर्क नहीं, जहां एग्जाम पैटर्न अलग हो रहा है, जहां लेवल ऑफ डिफिकल्टी वेरी हो रही है, कहाँ का टाइम बड़ा क्रूशियल फैक्टर है, कहाँ का टाइम अच्छा खासा है आपके पास, लेकिन लेवल ऑफ डिफिकल्टी ज़्यादा है, एक्यूरेसी पे फोकस करना है क्योंकि निगेटिव मार्किंग है, कहीं नहीं है, तो ये सब आपको मॉक टेस्ट से समझेगा।
हर इंडिविजुअल एंट्रेंस का कैट के लिए कैट की मॉक टेस्ट, जैट के लिए जैट की मॉक टेस्ट एंड सो ऑन। तो जब आप ऐसी मॉक टेस्ट दोगे, सिलेबस लगभग सेम है, जब मॉक टेस्ट दोगे तो आपको उस लेवल ऑफ डिफिकल्टी की आइडिया आएगी और अपनी स्ट्रैटेजी बनाने की आइडिया आएगी कि किस एग्जाम में कौन से सेक्शन के लिए मेरी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, एक्यूरेसी पे कहाँ ज़्यादा फोकस होना चाहिए, टाइम पे कहाँ ज़्यादा फोकस होना चाहिए। तो यस गाइज, लेकिन अब वो टाइम आ गया कि आपने अब सीरियस हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर देखे जाए आप एनमैट का फर्स्ट अटेम्प्ट देना चाहते हो तो अक्टूबर से आपकी एग्जाम अब स्टार्ट हो जाएगी, फिर नवंबर में कैट, जैसे हमने कहा दिसंबर में स्नैप, IIFT, जनवरी में अगेन जैट, और आगे फिर सी मैट भी है, सी टी भी है, मैट भी है, काफ़ी एंट्रेंस है, टी स्नेट है। सो गाइज दिसंबर में एग्जाम होगी, comparatively easier than CAT, CAT से ईजियर है, जैट से ऑफकोर्स ईजियर है, कैट अगर बोल दिया तो जैट कैट दोनों से ईजियर है, लेकिन हाँ स्नैप के मुकाबले अगर आप बात करो तो थोड़ी सी हाई लेवल पे जाएगी, है ना। आप सीमैट के मुकाबले बात करो थोड़ी सी टफ आप बोल सकते हो सीमैट से, तो कैट के मुकाबले थोड़ी सी ईजियर है। यस, अब एलिजिबिलिटी लगभग वही है दोस्तों कि आपका फाइनल ईयर में ग्रेजुएशन कंप्लीटेड चाहिए फर्स्ट, एक तो, नहीं तो कम से कम आप फाइनल ईयर में चाहिए और आपको गारंटी चाहिए कि जो उसका मिनिमम क्राइटेरिया मैं वो फुलफिल करूंगा। जैसे कि आप अगर ग्रेजुएशन ले चुके हो वो भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, तीन साल का या चार साल का, और वो भी पचास परसेंट परसेंटेज के साथ मिनिमम, अगर आप जनरल कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो। अगर आप S C, S T, P W D यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी, अगर आप इन कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो फोर्टी फाइव परसेंट तक भी चलेंगे। तो ये एक तो फुलफिल चाहिए, या फिर आप अपने फाइनल्स में हो ग्रेजुएशन के, लेकिन गारंटी है कि आप इसको निकाल दोगे, है ना, इतना जो परसेंटेज चाहिए वो निकाल दोगे, और कॉलेज को जब एडमिशन होगी तो जो भी रिलीवेंट डॉक्यूमेंट है वो सबमिट कर दोगे। हो सकता है कि एडमिशन आपकी हो गई लेकिन रिजल्ट थोड़ा लेट आ रहा है, है ना, ग्रेजुएशन का, तो चलता है एकदम। ऐसा नहीं कि जिस दिन एडमिशन हो रही है उसी दिन आपने रिजल्ट दिखाना है, लेकिन आपको उतनी गारंटी चाहिए और जितना कॉलेज ने आपको टाइम स्पैन दिया है उतने स्पैम में तो रिजल्ट आ जाएगा, वो अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देना, अदरवाइज एडमिशन कैंसिल हो सकती है। तो yes, again there is no upper age limit, MBA करने के लिए अपर एज लिमिट है ही नहीं। GMAT for international students and NRIs, yes guys, अगर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हो या फिर एनआरआईज हो तो फिर आपने IIFT की एंट्रेंस नहीं देनी है, है ना, इस एंट्रेंस का नाम ही IIFT है, तो आप जीमैट देकर भी एडमिशन ले सकते हो। क्लियर है? तो जीमैट के थ्रू भी आप एडमिशन ले सकते हो अगर आप इंटरनेशनल या एनआरआई कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो। Now exam pattern of IIFT, तो दोस्तों देख लो एग्जाम पैटर्न में ये सारे सेक्शन है, इसमें क्वांटिटेटिव, एप्टीट्यूड सेम वही है, मैंने कहा ना, तो आपको प्रिपरेशन तो यार सब्जेक्ट वाइज सेम, सिर्फ जीके कहीं पर है कहीं नहीं है, बाकी quants, L R D I, V R C ये तो सब जगह है लगभग सेम सिलेबस के साथ, थोड़ा बहुत कुछ टॉपिक इसमें ज़्यादा है इसमें कम है, उससे कुछ निकाल के इसमें डाल दिए, उसके कुछ हटा दिए हैं।
है ना। यहाँ पे सेम टाइम स्पीड डिस्टेंस है, वहाँ पर भी, बट यहाँ पे पूछने का थोड़ा लेवल हाई है, यहाँ कम होगा, बस ये डिफरेंस है एग्जाम्स में। तो ये तीन सेक्शन तो भाई साहब करना ही, और ये तीन कर दिया तो बाकी सारी एंट्रेंस भी दे सकते हो, है ना। तो इसीलिए भाई आपको बाकी तो टेंशन है नहीं, बाकी सिर्फ जो लेवल को समझना है, स्ट्रेटेजी को बनाना है, वो तो आप मॉक से बनाओगे, जो मैं बार बार बोल रहा हूँ। V A R C, D I L R, general awareness भी है यहाँ पे, यानी जीके है यहाँ पे। तो गाइज क्वांट के टोटल 25 क्वेश्चन आते हैं, वी ए आर सी के 35 क्वेश्चन आते हैं, एल आर डी आई के 30 क्वेश्चन एंड जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चन। तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखो डिफरेंशियल है, अलग अलग है हर सेक्शन वाइज। टोटल मार्क 75, आपको समझ गया होगा, अगर 75, 25 क्वेश्चन के मार्क 75 है तो plus 3 mark for correct answer and minus 1 for wrong answer. Yes guys, यहाँ पे 1/3 निगेटिव मार्किंग है, करेक्ट आया तो 3 मार्क, तो 25 इंटू तीन पचहत्तर, लेकिन रॉन्ग आया तो माइनस वन, तो निगेटिव मार्किंग है गाइज। लेकिन आप देख रहे हो ये निगेटिव मार्किंग का जो सिस्टम है, ये मार्किंग का जो स्कीम है, ये इन सेक्शन के लिए अलग है और जीके के लिए अलग है। जैसे कि आपने जैट में भी देखा था, जैट में 3 सेक्शन को निगेटिव मार्किंग थी, जीके को निगेटिव मार्किंग नहीं थी। इनफैक्ट उसका स्कोर हम जैट स्कोर में कंसिडर भी नहीं करते, वो भले ही फाइनल में, भले ही फाइनल सिलेक्शन के टाइम देखा जाए, लेकिन जैट तक उसको कंसिडर नहीं किया जाता था। बट यहाँ पर गाइज उसको कंसिडर किया जाएगा, लेकिन मार्किंग स्कीम इन तीनों की यानी quant, V A R C, L R D I की अलग है। यहाँ पे हर करेक्ट आंसर को 3 है और रॉन्ग को माइनस वन, लेकिन जीके में हर करेक्ट आंसर को 1.5 ही है, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन का जो पर क्वेश्चन वेटेज है वो थोड़ा कम कर दिया है। और रॉन्ग आने पर निगेटिव भी है, जीरो माइनस जीरो पॉइंट फाइव यानी 1/3 ही है, 1.5 का 1/3 होता है 0.5, तो करेक्ट आया तो 1.5, रॉन्ग आया तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव। लेकिन गाइज यहाँ पे क्वेश्चन वाइज जो वेटेज है वो कम कर दिया, 3 के जगह 1.5। तो देख लो इसके 20 क्वेश्चन इंटू 1.5 बराबर 30 का वेटेज हुआ। तो अगर आप इसको ऐड कर लो तो 300 मार्क की एग्जाम है इन चारों सेक्शन को मिलाकर, ठीक है, और इनको ऐड कर लो तो 110 क्वेश्चन है। गाइज ये क्वेश्चन कभी-कभी 110 आते हैं, कभी 130 आते हैं, तो ये वेरी होते आ रहा है। लेकिन अगर आप लेटेस्ट 2-3 साल की बात करो तो इन 2-3 सालों में ये पैटर्न चलते आ रहा है, तो उम्मीद है इस बार भी यही रहेगा। तो number of question for quant, V R C, L R D I, G K, यहाँ पे हर करेक्ट आंसर को 3-3 है, इसलिए ये उसका मार्क हुआ, यहाँ 1.5 है इसलिए ये उसका टोटल मार्क हुआ। 300 की 110 क्वेश्चन की एग्जाम है, टोटल 300 मार्क। ये बता दिया मैंने मार्किंग स्कीम। और साथ ही में गाइज अब देख लो कुछ इंपॉर्टेंट सी बातें। IIFT कंप्यूटर बेस्ड है, ये भी बाकी एग्जाम्स की तरह ये भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, MCQ pattern. No sectional times restriction, मतलब गाइज यहाँ पे टोटल 2 घंटे आपको दिए जाते हैं। देखो the duration of the IIFT exam is 2 hours, और इन 2 घंटे में आपको कितने, अ, क्वेश्चंस करने हैं आपने देखा 110 क्वेश्चंस करने हैं, 300 मार्क का ये एग्जाम है। बट गाइज अगेन जहाँ पे निगेटिव मार्किंग होती है वहाँ आपको कंपल्शन नहीं है कि सारे के सारे करो। जैसे कैट में भी हार्डली फिफ्टी परसेंट करके आप अच्छे खासे परसेंटेज ले सकते हो। जैट में भी हमने बात की, हार्डली फिफ्टी परसेंट अटेम्प्ट करके आप मोर देन 97, 98 परसेंटेज ले सकते हो। गाइज उसी तरह यहाँ पर भी आपको सारे करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। आप आराम से अच्छे खासे परसेंटेज ले सकते हो बराबर स्ट्रेटेजी के साथ। वो कैसे आगे बताऊंगा। तो दो घंटे की एग्जाम है, बट अहमद सोचो सर दो घंटे में एक सौ दस क्वेश्चन कैसे होगा, और आप तो बोल रहे हो कि इसकी लेवल भी थोड़ी ज़्यादा है स्नैप और सी मैट एन मैट के कंपैरिजन में, तो कैसे होंगे? तो हमें पूरे करना भी नहीं है, ठीक है, डोंट वरी। और ये सबसे बेस्ट यहाँ पे सेक्शनल रिस्ट्रिक्शन नहीं है, जैसे कि कैट में होता है, हर सेक्शन को जो टाइम दिया गया है आपको, आपको फुलफिल करना ही होता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, दो घंटे में आप चाहे तो पूरा एक घंटा एक सेक्शन को दे दो, वैसे करना मत, बट अगर आपका मन अगर हो रहा है तो आपको ये पूरी परमिशन है। एक घंटा मेरे को बस अब क्वांट ही क्वांट करना है और बचा हुआ एक घंटा बाकी तीन सेक्शन के लिए आप दे सकते हो। यहाँ पे आप जंपिंग कर सकते हो एक सेक्शन से दूसरे पे, दूसरे पे, पहले पे, so no time restriction, sectional time restriction. लेकिन गाइज यहाँ पे सेक्शनल टाइम रिस्ट्रिक्शन भला ही नहीं है, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ माना जाता है जब आपको फाइनल शॉर्ट लिस्ट के लिए कॉल आता है, है ना। जैसे बाकी एंट्रेंस में भी आपने देखा है कि सिर्फ उसके स्कोर पे सिलेक्शन नहीं है, एनमैट के स्कोर पे क्या सिलेक्शन हो जाएगा, जैट के स्कोर पे सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं, उससे आपको फर्दर राउंड के लिए कॉल किया जाता है, group discussion, interview, right, written ability test. तो गाइज यहाँ पर भी जो सेकंड राउंड के लिए आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा उसके लिए सेक्शनल कट ऑफ देखा जाएगा। जैसे अगर 2022 की बात करो और सेक्शनल कट ऑफ देखो इतना बेयर मिनिमम है कि आप बोलोगे सर इतना तो हम ले ही आएंगे, लेकिन गाइज ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाना है, प्रिपरेशन पे फोकस करो, आराम से मिल जाएगी, ठीक है, लेकर ही आएंगे और बिना कुछ प्रिपरेशन कर लोगे तो नहीं होगा। और अगेन गाइज ये तो सिर्फ आप एलिजिबल हो कि नहीं शॉर्ट लिस्टिंग के लिए ये डिसाइड करेगा। ये मत सोचना कि अच्छा इतने मिल गए तो आपको कॉल आ ही जाएगा, ये तो सिर्फ एलिजिबल हो कि नहीं। जैसे मैंने कहा फिफ्टी परसेंट ग्रेजुएशन में चाहिए तो आप IIFT देने के लिए एलिजिबल हो, देने के लिए। इट डजेंट मीन कि IIFT में आपकी एडमिशन हो ही जाएगी। सर देखो मेरे ग्रेजुएशन में फिफ्टी फाइव परसेंट आ गए, अब मेरे को IIFT मिल जाएगा, नहीं, वो तो सिर्फ आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि फिफ्टी परसेंट है तो कम से कम आप एग्जाम तो दे सकते हो, सिलेक्शन होगा नहीं होगा वो अभी स्कोर पे डिपेंड करेगा। उसी तरह आप जीडी के लिए एलिजिबल हो कि नहीं, पर्सनल इंटरव्यू राउंड के लिए एलिजिबल हो कि नहीं, वो डिपेंड करेगा इन सेक्शनल कट ऑफ पे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको यहाँ पे समझना है कि आपको क्वांट में, जैसे दो हज़ार बाईस का ये टेंटेटिव कट ऑफ है दोस्तों, जिनको क्वांट में आठ मार्क मिले थे, ये सारे मार्क्स है, मार्क्स। अभी आपने देखा कि क्वांट कितने मार्क्स का है टोटल, सेवेंटी फाइव मार्क्स का, उसमें से सिर्फ कितना सेवेंटी फाइव मार्क का आपका क्वांट था, उसमें से सिर्फ अगर आपको आठ मार्क मिल रहे गाइस तो आप एलिजिबल हो। इसका मतलब ये नहीं कि कॉल आ ही जाएगा, वो भी बहुत सी चीज़ों पे डिपेंड करेगा कॉल आपका, वो आगे मैं बात करूंगा। लेकिन हाँ, अगर आठ मार्क से कम है आपको, जैसे दो हज़ार बाईस में मान लो आपको क्वांट में आठ मार्क से भी कम आए होंगे, तो फिर तो आप एलिजिबल ही नहीं हो, फिर तो भूल ही जाओ। फिर यहाँ पे कितने भी आए होंगे डजेंट मैटर, क्योंकि मैंने अभी कहा है यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ देखा जाएगा। तो एक सेक्शन में भी आपने उसकी मिनिमम एलिजिबिलिटी को ब्रेक कर दिया तो आप तो अब कॉल एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो, यहाँ आपने कितने भी झंडे गाड़ रखे हो।
ठीक है। तो यस गाइस, ये एक उनके वेबसाइट पे दिया गया एक कट ऑफ है 2022 का टेंटेटिव। सो क्वांट में 8 मार्क, वीआरसी में 11 मार्क, जो कि 105 मार्क का है, उसमें सिर्फ 11 चाहिए, उतना तो लेकर आएंगे दोस्तों। 14 मार्क डीआईएलआर में, ठीक है, एंड जो कि 90 मार्क्स का है उसमें सिर्फ 14 हमें चाहिए, एंड 4.5 जो कि 30 मार्क का जीके है, जनरल अवेयरनेस, उसमें हमें 4.5 चाहिए। ये 2022 का टेंटेटिव कट ऑफ आपके सामने। अगर ये आ जाए तो कम से कम आप कॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो, बाकी अब और बातों पे डिपेंड करेगा, लेकिन कम से कम आप एक उम्मीद में रह सकते हो। इसमें से कोई भी अगर ब्रेक हो गया तो फिर तो आप वो उम्मीद भी छोड़ दो, समझे। तो यस गाइस, तो ये यहाँ पर एक चीज समझो, कंप्यूटर बेस्ड है, कॉमन एमसीक्यू होता है। यहाँ पे 2 घंटा टोटल ये 110 क्वेश्चन के लिए 2 घंटे आपको दिए जाएंगे, जहाँ पे सेक्शनल रिस्ट्रिक्शन टाइम नहीं है, आप जंप कर सकते हो, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ है जो कि आपके सामने 2022 का सामने मैंने रखा है टेंटेटिवली। सो क्वांट का 8 मार्क है, वीआरसी में 11 है, डीआईएलआर में 14 एंड जीके में 4.5 है गाइज इन स्कोर में से, है ना। यहाँ पे कितना था, यहाँ पे था 11, यहाँ पे था 14, यहाँ पे था 4.5। तो अगर ये भी आपको है तो आप कम से कम एक्सपेक्ट कर सकते हो। नाउ अब देखो वो कॉल कैसे करता है। तो ये आया short listing criteria for second round. Second round के लिए वो कॉल कैसे करेगा गाइज, तो जो भी आपका IIFT का स्कोर है उसको वो 73 का वेटेज देता है। मतलब देखो टोटल अगर 100% का वेटेज देना है तो उसमें से आपके IIFT के स्कोर को 73% का वेटेज देगा। मतलब आपको जितना भी स्कोर आया उसको 300 के हिसाब से ना समझते हुए उसको स्केल डाउन करेगा, वो 73 के हिसाब से कितना आया। ठीक है, मान लो आपको 300 के हिसाब से ऐसा परसेंटाइल आया जो 80 85 परसेंटाइल के रेंज में है, तो वो 73 के हिसाब से कितना स्कोर है वो आपको दिखाया जाएगा। या 300 में आपको समझो मिले हैं 120 मार्क, तो 73 के हिसाब से वो कितना वेटेज रखता है वो आपको बताया जाएगा। ठीक है, वो मतलब वो बताया जाएगा इन द सेंस वो कॉलेज फिर उसको स्केल डाउन करके कन्वर्ट करेगी। और बाकी फिर आपके टेंथ के परसेंटेज को 10 मार्क का वेटेज है, ट्वेल्थ के परसेंटेज को 10 मार्क का वेटेज है, मतलब मान लो आपको 90 प्लस परसेंटेज है टेंथ में, ट्वेल्थ में, है ना, 90 92 प्लस परसेंटेज है तो 10 मार्क मिल जाएंगे। 85 टू 90 के रेंज में, अच्छा सर हमें 90 प्लस मिले तो 10 मिलेंगे और 90 से कम मिले तो सीधा जीरो, अंडा नहीं। अगर आपको 90 से कम मिल रहा है लेकिन 85 के अबो है तो फिर और थोड़ा सा वो क्या करेगा, इसमें एक दो मार्क कम करेगा। अगेन 85 से कम है लेकिन 80 से ज़्यादा है और इसमें एक दो मार्क कम करेगा। ऐसा नहीं कि बस 90 प्लस मिल गए तो 10 और 90 से कम मिले तो 0, ना, ठीक है। इसको फिर वो आपके परसेंटेज के हिसाब से कम करते जाएगा अगर आपको और भी कम है तो। 73 वो IIFT को प्रायोरिटी देता है, मतलब पूरा वेटेज ये 73% का IIFT के स्कोर को है, तो इस पर फोकस करना। आपने सिर्फ ये कट ऑफ क्लियर कर दिया मतलब हो गए भाई 73 तो मिल गए कंफर्म, नहीं, मैं बार बार बोल रहा हूँ ये तो सिर्फ एलिजिबिलिटी है। जैसे ग्रेजुएशन में 50% चाहिए, लेकिन अगर 90% मिल गए तो वो हमेशा एक को तो पॉजिटिव इंपैक्ट छोड़ेगा आपका, जब आप इंटरव्यू सीट पे बैठोगे तो उसके सामने।
तो पचास के साथ बैठ गए तो क्या इम्पैक्ट है, नाइन्टी के साथ बैठोगे तो इम्पैक्ट है ना। तो यस, उसी तरह गाइज ये तो मिनिमम है कि इससे आप उम्मीद रख सकते हो, लेकिन कॉल आएगा ही जरूरी नहीं। हाँ, इससे कम मिले, इनसे कम मिले तो फिर तो कॉल आएगा ही नहीं, लेकिन इतना या इससे ज़्यादा है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, जिसमें वो क्या करेगा, आपके पूरे IIFT के स्कोर को 73 के हिसाब से वेटेज देगा, है ना। आउट ऑफ 73 वो कितना हुआ, उनके फॉर्मूला से, उनके रूल से 300 में से बंदे को इतने मिले जिसने सेक्शनल कट ऑफ भी क्लियर किया है, ओवरऑल कट ऑफ भी क्लियर किया है, उससे भी ज़्यादा मिले हैं, तो अकॉर्डिंग टू 73 वो कितना। फिर दस के पर, टेंथ के परसेंटेज देखा जाएगा, उसको 10 के हिसाब से वो मार्क देगा। ट्वेल्थ के परसेंटेज को 10% का प्रायोरिटी देता है। Then academic diversity, academic diversity मतलब आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हो कि नॉन इंजीनियरिंग। गाइज यहाँ पर अगर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हो तो आपको जीरो मार्क दे देगा, और अगर नॉन इंजीनियरिंग से हो तो पाँच परसेंट का वेटेज आपको दे देगा। उतना वो थोड़ा सा क्या करते हैं, रहम कर सकते हैं, क्योंकि हम रहम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेजोरिटी ये स्टूडेंट मान चुके हैं कि यार इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाला है तो इसको तो ये एंट्रेंस में अच्छे स्कोर मिलेंगे ही, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाला है तो ये तो अच्छा फोड़ेगा ही, क्योंकि क्वांट उसको आता ही है, है ना। तो ये हालांकि ये सब मीथ है, ये मीथ है, ये आने वाला, अगर आप सा-, कितने सालों के रिकॉर्ड देख लो तो नॉन इंजीनियरिंग वालों ने भी कैट को फोड़ा है, अच्छा खासा फोड़ा है। बट ये मीथ को भी अगर आप समझो बात को, तो यहाँ पे जनरली कम से कम वो मैथ्स के टच में होते हैं, और यहाँ पे मैक्सिमम चीज़ें आप देख रहे हो क्वांट में मैथ्स है, एल आर डी I में थोड़ा सा मैथ्स आता ही है, डी I में। तो गाइज यहाँ पे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से अगर आप हो तो आपको पाँच मार्क नहीं मिलेंगे, अगर आप नॉन इंजीनियरिंग से हो तो सीधे पाँच आपको मिल जाएंगे, इंजीनियरिंग से हो तो जीरो, है ना। जेंडर डाइवर्सिटी, अगेन आप मेल हो तो जीरो, फीमेल हो तो दो आपको मिल जाएंगे। तो जेंडर डाइवर्सिटी को दो परसेंट का वेटेज है, अगेन एकेडमिक डाइवर्सिटी को फाइव परसेंट का, फिर tenth, twelfth and overall IIFT, कुल मिला लो हंड्रेड परसेंट के हिसाब से फिर आप कितना बनते हो, और फिर वो चेक करेंगे कि आप उस लायक हो कि नहीं कि आपको सेकंड राउंड के लिए बुलाया जाए। ये फाइनल सिलेक्शन नहीं अभी भी, ये सिर्फ सेकंड राउंड के लिए, समझ रहे हो। तो सेवेंटी थ्री IIFT का स्कोर, उसको फोड़ोगे तो अच्छा खासा यही मिल जाएगा, क्योंकि मेजोरिटी वेटेज ये IIFT को दे रहे हैं। टेन ट्वेल्थ अगर बिगड़ भी चुका है वो तो आपके हाथ में है नहीं, अगर उसमें कमाल कर दिया तो बल्ले बल्ले, अगर नहीं भी किया है तो इसको फोड़ दो गाइज, ये सेटल हो जाएंगे, क्योंकि मेजोरिटी इसको वेटेज है। इसलिए बोल रहा हूँ सर हमारा टेंथ बिगड़ गया, ट्वेल्थ, कोई कोई एग्जाम में इन चीज़ों को देखा नहीं जाता, भले ही फाइनल इंटरव्यू पे वो, अ, कंसिडर कर भी लेते होंगे, मेंशन नहीं किया है बट कंसिडर कर भी लेते होंगे, है ना। लेकिन गाइज अगर आप वो एंट्रेंस ही फोड़ दो जिसको मैक्सिमम वेटेज है, तो फिर वो चीज़ें सेटल हो जाती। फिर वो अगर आप एक सही आंसर के साथ उनको बता दो कि मेरे को क्यों कमाए थे, ऑनेस्टली बता दो, ऑनेस्टी के साथ कि मेरे को क्यों कमाए थे, जो सही है वो, भले ही आप गलत संगत में लग गए होंगे उस वजह से आए हैं, बोल दो उनको, क्योंकि उनको पता है अगर बंदे में पोटेंशियल है, आज वो मेरे सामने इस चेयर पे बैठा है मतलब इसमें दम है, हो सकता है कि वाकई में ऐसा कुछ हो गया होगा उसके साथ, ठीक है। तो यस गाइस, इसको मैक्सिमम वेटेज इस पे फोकस करो, टेंथ को दस, ट्वेल्थ को दस, यहाँ पे पाँच और यहाँ पे दो, तो टोटल सौ का वेटेज यहाँ पे दे दिया गया है। नाउ फाइनल सिलेक्शन, ये तो क्या था सिर्फ सेकंड राउंड में बुलाने का, फाइनल सिलेक्शन में भी देखो IIFT को अगेन सौ के हिसाब से मैं स्केल करूँ तो IIFT को फोर्टी फाइव परसेंट का वेटेज है। फिर written ability test, group discussion, personal interview, है ना, इनके बाद अब सेकंड राउंड के लिए बुला के क्या आपसे वो पार्टी वार्टी थोड़ी करेंगे, आपके साथ ये सब करेंगे। रिटर्न एबिलिटी टेस्ट लेंगे, ग्रुप डिस्कशन, पर्सनल इंटरव्यू, उसको चालीस का वेटेज दिया गया है, जहाँ लगभग दस इसको दिया जाता है, दस इसको दिया जाता है, बीस इसको दिया जाता है। रिटर्न एबिलिटी को दस, जीडी को दस और पीआई को बीस। हो सकता है कभी-कभी इन दोनों में से कोई एक ही ले ले, ठीक है, तो उसको बीस और इसको बीस दिया जाए, वो अगेन वो अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ कर सकते हैं, ठीक है, वो उनको पूरा राइट है, वो अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ कर सकते हैं। अगेन एकेडमिक परफॉर्मेंस, जहाँ पे अगेन हमने वही बात की थी टेंथ एंड ट्वेल्थ, इसको उन्होंने आठ मार्क का वेटेज दिया है, आठ परसेंट का, जिसको आप आधा आधा बांट सकते हो टेंथ ट्वेल्थ में। एकेडमिक डाइवर्सिटी, इसकी बात हमने की, engineering non engineering, again engineering background के हो तो यहाँ सीधा आपको जीरो मिल जाएंगे, नॉन इंजीनियरिंग के हो तो दो मार्क। थोड़ा सा यहाँ पर उन्होंने सेटल करने की कोशिश की है इस मिथ के साथ कि यस इंजीनियरिंग वाले तो तो एंट्रेंस में ज़्यादा अच्छे कर ही देंगे, तो थोड़ा बहुत हम बैलेंस कर लेते हैं, तो यहाँ पे इनको दो जो नॉन इंजीनियरिंग वालों को इनको दे देते हैं, ठीक है। और again gender diversity, male female, male को जीरो, फीमेल को टू, एंड वर्क एक्सपीरियंस को भी यहाँ वेटेज है तीन का, ठीक है गाइस। तो ओवरऑल अगर आप देखो तो सौ परसेंट का वेटेज है जिसको इस तरह से बांटा गया है। तो IIFT का जो स्कोर है, यानी कि एंट्रेंस का स्कोर जो आप दिसंबर में देने वाले हो, उसको सेकंड राउंड के लिए भी अच्छा खासा वेटेज है सेवेंटी थ्री का, जो हमने यहाँ देखा, और उसको फाइनल सिलेक्शन के लिए भी अच्छा खासा वेटेज है फोर्टी फाइव का। भला ही इंटरव्यू, ग्रुप डिस्कशन, वैट, इन सबको मिला के चालीस का है। मैक्सिमम वेटेज किसको है? IIFT को ही है। और ये चीज़ आपके हाथ में है, सुधार सकते हो, ये चीज़ आपके हाथ में है, सुधार सकते हो, ये हो चुकी है। अगर ये सुधरी हुई है तो बल्ले बल्ले बहुत बढ़िया, सोने पे सुहागा। नहीं है तो भी टेंशन नहीं लेना है, ये नहीं सोचना अरे सर ये तो हमारा सब बिगड़ गया, वर्क एक्सपीरियंस तो है ही नहीं हमारे पास, सर हम तो मेल है अब क्या करें, <laughs> सर हमने इंजीनियरिंग कर लिया अब क्या करें। अरे बहुत अच्छा किया है, जो भी हुआ है बहुत अच्छा हुआ है, है ना। तो बट ये चीज़ों को इतना वेटेज मत दो, मतलब होता है ना हमें हमेशा लाइफ बहुत सुंदर ब्यूटीफुल होती है, लेकिन थोड़ी सी जब दिक्कत आ जाती है लाइफ में, बस हम उसी को देखकर कोसते रहते हैं, जितना अच्छा चल रहा है उसको भूल जाते हैं। वही चीज़ हो रही है। अगर ये अगर अच्छा है तो बहुत बढ़िया मैं बोल रहा हूँ, अगर इसमें से कुछ चीज़ बिगड़ भी गई है कि सर हमारा टेंथ ट्वेल्थ में कम है, सर वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, तो इसको आप ज़्यादा फोकस ना करते हुए मेजोरिटी देखो ना किधर है, और ये तो आप अभी भी सुधार सकते हो, और फोकस करो गाइस। और मैंने कहा ना जब ये चीज़ें सही हो जाती है तो इन चीज़ों को वो सामने वाला समझ जाता है कि बंदे में पोटेंशियल है, है ना। भले ही कम स्कोर आपको इसका नहीं मिलेगा, लेकिन उसको पता है कि इसने इधर कवर कर लिया है, तो जितना एक कट ऑफ चाहिए फाइनल सिलेक्शन के लिए उतना आपने अगर यहाँ से लेकर आए तो हो गया ना, टेंशन किस बात का है। तो यस गाइज, ये सिलेबस में तो ज़्यादा डिस्कस करना ही नहीं है, क्योंकि सिलेबस हर एग्जाम में हम डिस्कस कर चुके हैं। क्वांट का घूम फिरा के वही है। हाँ, कोई सेक्शन यहाँ ज़्यादा पूछा जाएगा तो कोई सेक्शन, अ, जो यहाँ ज़्यादा पूछा जा रहा है वो जैट में कम पूछा जाएगा, वो किसी और सेक्शन को ज़्यादा देगा। वो सेक्शन वाइज जो चीज़ें हैं, स्ट्रैटेजीज है, कौन से टॉपिक पे कितना वेटेज है, उसकी हम एक नई सीरीज लेकर आएंगे। क्योंकि अगर वो बात मैं बोलने लग जाऊँ तो एक घंटा इसी में निकल जाएगा, हर टॉपिक की अगर बात करूँ तो। तो उस पर एक नई सीरीज लेके आएंगे कि कौन सी एग्जाम कौन से सेक्शन पे और उस सेक्शन के कौन से टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करती है। जैसे अरिथमेटिक पे ज़्यादा कौन सी एग्जाम फोकस करती है, उसमें से जैसे आपको पता है कैट में मेजर, अ, डोमिनेटिंग सेक्शन ये है, उसमें भी ज़्यादा वो कि कौन से टॉपिक पे करती है, कौन से टॉपिक के कितने क्वेश्चन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं उस पर्टिकुलर एग्जाम में, वो उस पर हम एक नई सीरीज लाएंगे। बट मोटा मोटी क्वांट का यही सिलेबस है। अगेन यहाँ पे इंग्लिश में ये सारा इंग्लिश यानी वी आर सी, जहाँ पे verbal ability and reading comprehension, ये सारी चीज़ें आएंगी, हर बार हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। इसमें भी अगेन कैट की तरह एल आर और डी आई मर्ज कर दिया गया है, logical reasoning and data interpretation. So data interpretation के यही टॉपिक है, एल आर के सारे यही टॉपिक है, है ना, कोडिंग, डी कोडिंग, डायरेक्शन, तो ये सब आपके पास नोट्स होगा, आप देख सकते हो, क्योंकि हर बार हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। जीके तो भाई ऐसा है, जितनी हमने बात की, मैं बार बार बोलता हूँ, हज़ारों लाखों चीज़ें दुनिया भर में हो गई। तो ये सिर्फ और सिर्फ आपका रीडिंग, रीडिंग, रीडिंग से हो सकता है। बहुत सारे ऐप है, उसको डाउनलोड करो, जीके अपडेट आते रहते हैं करंट अफेयर्स के, तो उसको पढ़ो। मेज करंट अफेयर्स तो आप अपना कवर कर ही सकते हो डेली रीडिंग से, वो नेशनल लेवल का हो या इंटरनेशनल हो। और बाकी फिर economics related, history, geography, sports, politics, literature, इन सब से रिलेटेड जो है वो उसके लिए थोड़ा सा बुक्स पढ़ो। जीके के बुक्स आते हैं मार्केट में, है ना, जिसमें स्टैटिक जीके जो ऑलरेडी हो चुका है, जो ऑलरेडी हो चुका है वो स्टैटिक जीके, जो अभी भी हो रहा है, जितनी हम बात कर रहे हैं उसी बीच में होते जा रहा है दुनिया भर में, वो डायनेमिक जीके, जिसको हम करंट अफेयर्स भी बोलते हैं। तो ये तो डेली रीडिंग करो और इसकी बुक्स आती है वो भी पढ़ना शुरू रखो, ठीक है। तो यस गाइज, अब बात करते हैं कि iift के जो सेंटर्स है, दिल्ली हमने बात की, कोलकाता, काकीनाडा, तो यहाँ पर आपको क्या-क्या कट ऑफ है। तो अगर आप अप्रोक्सीमेटली, अब हम बात कर रहे हैं iift के स्कोर की, जो 300 में से था ना, 300 में से, उसमें से अगर आप 120 से 130 के लगभग लेकर आओ आउट ऑफ 300, तो ये सेफ स्कोर है। You will get more than 97-98 percentile और आप कॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये मतलब सेफ स्कोर है। अगर आप 120 से 130, 300 में से सोच रहे हो, मतलब ये लगभग 1/3 से थोड़ा ज़्यादा हुआ, 1/3 से थोड़ा ज़्यादा, तो 120 130 है ना, पूरा करने की जरूरत नहीं है जहाँ निगेटिव मार्किंग है। तो सोचो मत सर 2 घंटे में कहाँ से हम 300 यानी 110 क्वेश्चन करेंगे, करना ही नहीं है। 1/3 से थोड़ा सा ज़्यादा अगर ये कर लो, ये भी सेफ स्कोर है, मतलब इस पे तो आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो कॉल।
इसमें भी अगर थोड़ा कम आ जाए लेकिन बाकी चीज़ें आपकी अच्छी, जैसे हमने देखा ना सिर्फ IIFT को तो सेकंड राउंड के लिए 73% का वेटेज है, बाकी टेंथ का स्कोर, ट्वेल्थ का score, gender diversity, academic diversity, अगर ये सारी चीज़ें मैच हो रही है तो इसमें थोड़ा बहुत कम आया तो वो चीज़ें आपको सेटल कर देगी। वो चीज़ें अगर बिगड़ी हुई है तो इसमें ज़्यादा फोकस करो, बस यही करना है। फाइनल राउंड के लिए भी हम इसको वेटेज दे रहे हैं, साथ में बाकी इंटरव्यूज और राउंड को दे रहे हैं, बाकी बहुत सी चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताई। तो अगेन जितना शिद्दत से आपको वो, वो अगर सही हुआ है तो यहाँ थोड़ा बहुत कम आया चल जाएगा, लेकिन अगर वो बिगड़ा हुआ है तो इसको तो भाई ये सेफ रेंज पे लेकर ही आओ। इससे ज़्यादा लाओगे बहुत बढ़िया, लेकिन इतना तो लेकर आओ तो you will get more than 97 to 98 percentile, और ये सेफ स्कोर है और इसको अगर आपको मिल जाए तो भाई आप कॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो। 300 में से ये IIFT का स्कोर मैंने बताया। टेंटेटिव फीस होती है उसकी अप्रोक्सीमेटली 21-22 लाख है ना, तो ये अगेन जो तीन सेंटर है उसके हिसाब से वेरी करती है, तो 21 से 22 लाख आप कंसिडर कर सकते हो। एवरेज पैकेज गाइस इसका 25.1, ये टोटल फीस है 22 लाख पूरे दो साल की, लेकिन एवरेज पैकेज जो है वो लैक्स पर एनम, एक साल का एवरेज पैकेज इस बार उसका गया है 25.16 लाख का, 25.16 लैक्स पर एनम। ठीक है ये उसका एवरेज पैकेज, मतलब देख रहे हो आप आरओआई अच्छा खासा है, वन एक्स से ज़्यादा है। और हमेशा हम बोलते हैं कि आप डिसीजन एवरेज पैकेज को लेकर दो। एवरेज पैकेज क्या है, अगर वो फीस से काफ़ी अच्छा खासा है, बड़ी फिगर है, तो आप बिल्कुल डिसीजन ले सकते हो, लेकिन try for highest package always. तो यस गाइज, इसमें देखो इंटरनेशनल, अब यार इंटरनेशनल बिजनेस कोर्स उसका सबसे जो फ्लैगशिप, फ्लैगशिप प्रोग्राम है इंटरनेशनल बिजनेस है, तो यहाँ पर तो आप ओवरसीज प्लेसमेंट भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो यस, इंटरनेशनल प्लेसमेंट का हाईएस्ट पैकेज गया है 80 लाख का इंटरनेशनल यानी ओवरसीज, एंड डोमेस्टिक पैकेज गया है 46.5 लाख का, ये हाईएस्ट। एवरेज हमने देखा वो भी दो साल के फीस से ज़्यादा ही है, लेकिन गाइज अगर उसका हाईएस्ट पैकेज देखो तो डोमेस्टिक में यानी इंडिया के इंडिया में 46.5 लाख पर एनम और हाईएस्ट 80 लाख पर एनम। तो गाइज बेहतरीन कॉलेज। और मैंने कहा ना अगर आपको इंटरनेशनल बिजनेस में इंटरेस्ट है या ठान चुके हो कि मेरे को भाई आईबी में अपना करियर करना है, फॉरेन ट्रेड में अपना करियर करना है, तो ये इसको ड्रीम कॉलेज बना लो गाइज और इसके पूरे जद्दोजहद में लग जाओ, इसके प्रिपरेशन में लग जाओ, ठीक है। तो yes guys, this is all about IIFT। बहुत बढ़िया एंट्रेंस है और इसको देना बनता है, ठीक है। और मैंने कंडीशन बताई कौन से स्टूडेंट के लिए जिनका इंटरेस्ट खासकर आईबी में है। बाकी कुछ और कोर्सेस है तो आपको यार देखो, इनफैक्ट जो मैंने कट ऑफ बताया है ना, आपको जो मैंने मिनिमम कट ऑफ बताया, ये जो फीस और ये सारी चीज़ें जो बताई है, ये जो स्कोर बताया है सबसे इंपॉर्टेंट, ये कैटेगरी वाइज वेरी होगा। हाँ, ये मैंने जनरल कैटेगरी के लिए हिसाब से बताया है। आप अगर S C, S T, P W D यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी देखो तो उनके हिसाब से थोड़ा स्कोर कट ऑफ और कम जाएगा, है ना। फीस में भी कंसेशन मिलता है, ये आपको पहले से पता है। तो ये पूरी जानकारी आपको वेबसाइट से मिल जाएगी। इनफैक्ट ये जो मैंने आपको मिनिमम पैकेज ये भी बताया, देखना, ये जो मैंने आपको मिनिमम ये स्कोर बताया ना, ये तो खैर ठीक है, ये तो उनका होता है, लेकिन इसमें जो मैंने आपको ये बताया 22 का जो मिनिमम सेक्शनल कट ऑफ चाहिए ही चाहिए, तो ये जनरल कैटेगरी के लिए। अगेन आप बाकी कैटेगरी की बात करो तो इससे और कम वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इससे मान लो आ, सर हमें एट की जगह सिक्स ही आए, लेकिन अगर हो सकता है एस सी और एस टी कैटेगरी से अगर वो बंदा है तो वो सिक्स वालों को कंसिडर कर रहे हैं। ये मैंने जनरल कैटेगरी के हिसाब से बताया। तो एग्जैक्ट आपको मैंने अभी जो बताया है चीज़ें वो जनरल कैटेगरी को ध्यान में रखते हुए बताया है। इसमें और कंसेशन आपको मिलता है फीस में, कट ऑफ में, फाइनल स्कोर में, अगर आप अदर कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो, S C, S T, P W D, है ना। और वो सारी जानकारी आपको फिर वेबसाइट से मिल जाएगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो फिर इसकी सर्च रिसर्च शुरू रखो। आई होप आप क्लियर हो दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, bye bye, good day, take care, enjoy.